अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए याद रखना, सिर्फ तीन दिन है हमारे पास मेरा तुम से प्यार करना, मेरी जिन्दगी की सबसे पड़ी कलती थी मैं तुम से कहीं स्यादा अच्छी नच्छी दिसफ करता हूँ कुछ पलों के लिए मुझे गलत फेमी होई थी, क्या आप मेरा प्यार है लेकिन अप, हब मुझे ऐसा नहीं लगता है हाप में और मुझ में, हमारी सोच में, हमारे रहन सेहन में बहुत फर्क है अम दोनों एक दूसरे के नहीं बने है, बबबल जी, ये भात मैंने स्विकार कर लिये और जितनी जल्दी आप इस बात को स्विकार कर ले आप ले सही होगा अपने लिए भी कोई अच्छी ज़ड़की दून कर, आप शाथी पहनी जीए इसको बोल की फोटो देख और लड़की चुनले अपने लिए मैं भी होई बोल रहा हूँ, या क्या है ये सब? अले लड़कों के फोटो हैं देख, इच्छा की शादी तो लगभग होली, अब तू अपनी शादी के बारे में थोड़ा बहुत सोच ले देख बबबन, मैं तुझे समझाता हूँ, देख क्या है कि घर का एक बेटा कुमारा रहे, बात समझ में आती है वेकिन घर के दो दो बेटे कुमारे, ना ना बबबन, तू शादी कर ले देख, वहाँ इच्छा खुश, यहाँ तू खुश, और हम तो ऐसी खुश देख ले फोटो, भाहिया, मुझे कोई फोटो भोटो नहीं देखनी है, आप पीज जाए ऐसे, प्लीज अले देख ले ना, कोई तो पसंद आ जाएगी देख छोटे, तेरा दर्थ हम जानते हैं लेकिन दुनिया का कोई भी घाव ना, उसमें समय रहते हैं मरम पट्टी कर लेनी चाहिए देख, तू शादी करेगा, अपनी ग्रहस्ती बसाएगा, तो इक्छा को भूलने में तुझे असानी होगी ना वरना ऐसे तो तू देवदास बन जागा मेरे भाई अबबल, देख ले, बबबल, कोई पसंद आई? इसकर्ट वाली कैसे लगी तरको? अच्छे यह बबबल, यह लंबे बालो वाली कैसी है? अच्छे यह बईया, बोच वोड़, यह गुंगराले बाल वाली कैसी लगी तरको? अच्छे यह, बउख वाल वाली कैसी है? अच्छे है, रहे, तू, क्या कर रहे? सबको अच्छे-च्छी बोले रहा है देग भी क्या कर रहा है तू? सब पसंद आगी क्या तू तू ज़े, सबसे शादी करेगा क्या तू? मुझे नहीं तो एक ना समल नहीं, यह इतनी सारी कैसे सवा लेगा? छोटे, मुझे लग रहा है इसका मूट ठीक ना है अभी, बाद में आते हैं ठीक है, चल वही आते फिर दुबारा, पीली ड्रेस इच्छा एक पर और सोच ले बेटा, सोचने का वक चला गया है मा, अब तो युद होगा, महा शिवरात्री के दिन, महा शिवरात्री के दिन ही क्यों? मा, आप तो जानती हैं, महा शिवरातरी शिव जी का तेयोहार है, उस दिन शिव जी की कृपा हम पर जम कर बरस्ती है, हम नागो की शक्तिया अपनी चरम सीमा पर होती है, उस दिन हमसे कोई मुकाबला नहीं कर सकता, अब इसी बात का फाइदा उठा कर, इस मेरेश कपनी चाल में फसा लेंगे, लेकिन कैसे, मेरा मतलब है, तुम्हारी दिमाज में चल क्या रहा है, सुनो, महा शिवरातरी के दिन, जब सारी दुनिया पूजवार भक्ती में लीन होगी, एक बार मयूरेश हमारे हाथ आजाए, हम उसे सीधा नागिस्तान ले जाएंगे, और उसका फैसला फिर भही करेंगे, इच्छा तुम्हे लगता मयूरेश इस जाल में फसेगा, वाकू, सच्ची लगन हो तो सपने साकार होते हैं, और इरादे नेखो तो रास्ते आसान होत इच्छा मुझे तेरी सूजबूज और योजना पर कोई संदेह नहीं है, तुने सोचा है तो सही सोचा होगा, पर मेरी सपूनी, मुझे तेरी चिंता हो रही है, तो हर बार की तरह इस बार भी अपनी जान जोखी में डालेगी है, और हर बार की तरह सही सलामत लोट भी होती है संगर्ष मेरी जिंदगी का ऐसा ही खिस्सा है कि मां है आप मुझे अशिरवाद दीजिए कि आशिरवाद के एक हाथ में हजारों हत्यारों की ताकत होती है कि बबल कि बबल मैं तुम्हें ढूंड रहा था क्यों एक कहानी सुनानी थी कभी तुम पहाड़ी वाले मंदिर गए हो वहां से गुदरत हुए लोगों को देखा है उनके हाथ मेना परसाद का लड़ू होती है और उस लड़ू पे बंदरों की नजर होती है बेचारे बहुत उचलते हैं कूटते हैं लेकि लड़ू उसे ही मिलता है जो उस लड़ू का हकदार होता है तुम्हें देखके मुझे जन बंदरों की याद आ गई मेरा मतलब के इच्छा प्रसाद का लड़ू खाने वाला मैं है और तुम बंदर और तुमने सुना ना के इच्छा ने मुझे से शादी के लिए हां करने है अब वो मेरी होने वाली पत्नी कोई भी एरा गेरा इच्छा के आसपास भी फिरके वो मुझे पसंदे आज से अभी से तुम इच्छा से दूर ही रहना अभी इच्छा की शादी होने में बहतर गंटे बाकी है और जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती वो इसी परिवार का हिस्सा है तो उस इसाब से एरा गेरा मैं नहीं तुम हो बबल जी क्या करें अब छोड़िये इसे इच्छा यहां तुमारे होने वाले पति का अपमान हो रहा है उसके साथ बद्दमीजी की जा रही है अग तुम खड़ी खड़ी देख रहे है मुझसे दाला गुसा तुम्हे आना चाहिए क्या बोल रही हो तुम यही के मेरा अपमान तुम्हारा अपमान है और इसका बदला तुम लोगी मतलब मतलब यह के थपड मारो भबल को और यह साबित कर दो कि तुम अपने होने वाले पती की बेज़ती उसका अपमान बरदाश्ट नहीं कर सकती मारो थपड नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती बबल जी छोड़ दीजे बबल जी आप समझे बात को बबल जी बबल जी बबल जी छोड़िए बबल जी कमसे कमा आप तो अगर मैं चाहू तो मैं इस थपड का जवाब थपड से दे सकता हूँ लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि एक तो ये इस गर के संसकार नहीं है और दूसरा ये किसी लड़की पे हाथ उठाकर अपनी मरदान की साबित करने का मुझे कोई शौक नहीं है और एक और बात मेरी चुप़ी को मेरी कमजोरी समझने की गलती कोई ना करे पहलवान की ओदा तो अगर पटकने पे आऊंगा ना तो तुम्हारा सास लेना भी मुश्किल हो जाएगा अब बबल जी अब तो मैंने शादी के लिए हां कर दी है तुम जो चाहती हो जैसा चाहती हो सब कुछ हो रह है फिर ये नोटन की क्यों कर रहे हो इच्छा एक एहसास दिलाना था तुम्हे कैसा एहसास यही कि आज के बाद जो भी हमारे बीच आने की कोशिश करेगा उसे ऐसा ही सबक बिलेगा मेरे हाथों या फिर तुम्हारे हाथों और एक बात कहूं आज मुझे तुम पर बहुत प्यार आरा है तुमने मेरे एक बार कहने पर बबल की पूरी अकड़ी उतार दी अब जो तुम्हारी मरसी वही मेरी मरसी है तुमसे बढ़कर मेरे लिए और कुछ नहीं है जो तुम चाहते हो वही करोगी पक्का अब भी शक है लेकिन एक बात है मयुरेश करहस्ती में ताली एक हाथ से नहीं बच्चती अगर मैं तुम्हार ले कुछ कर रही हूँ तो तुम्हें भी मेरे ले कुछ करना होगा बोलो, क्या कर सकते हो तुम? कुछ पी कुछ पी? आज मांके देख लो वक्त आने दो आज मालूंगी इच्छा जब तक मुझे प्यार के बदले प्यार मिलेगा समझ लो जिंदगी खुशहाल रहेगी लेकिन अगर तुमने मुझे धोका देने का सब्स्त वो तो अब नहीं होगा मयुरेश मैं अपने हिस्से का प्यार साबित कर चुकी हूँ अब तुम्हारी बारी आज तो वाकई कमाल हो गया इच्छा को इतना मजबूर हमने आज तक नहीं देखा जिस बबबर को बचाने के ने इच्छा ने अपनी आधी जान तक लुटा दी थी आज उसी बबबर पर उसे अपना हाथ उधाना पड़ा मानना पड़ेगा मयूरेश को ये सब उसी का किया धरा है महरानी काश ऐसा शातिर और ऐसा होनहार कोई हमारा सेवक भी होता लेकिन नहीं हमारे यहां तो सिर्फ भगोडे भरे पड़े माफ पिकर दीजे महरानी मुझसे गल्तियां हुई है पर अब दुबारा नहीं होंगी आप आदेश दीजे मैं अभी जाके उस इच्छा को नहीं हमें अभी कुछ नहीं करना है लेकिन महरानी यही सही वक्त है इच्छा कमजोर है तूट रही है हलका सा भी वार उसे खत्म कर देगा जो भी हो हम अभी इच्छा को नहीं मारना जाहते है तूट मज़ा आ रहा है उसे तडपता हुआ देखका तडपने दो रोने दो कोस ने दो खुद को वो इस वक्त अपने आप से लड़ रही है लड़ने दो जिस दिन ये लड़ाई खत्म हो जाए दी उस दिन हम अपना दाओ के लिए जाओ आसे इच्छा मैं कोच उल्टा सीदा कर बैठोगा चली जाओ मैं जानती हूँ बस एक आखरी बार मुझे अपनी बात कहने दीजे I'm sorry Babal जी मुझे माहफ कर दीजे अरे कितनी ग़तियों के लिए कितनी बार पाफिंभाओगोंगी तू नहीं बबबल जी अब गलत समझ रहे हैं मैं गलत समझ रहे हैं अभी कुछ देर पहले वावो मैं बस जग्रा रोकने की कोशिश कर रहे हैं इसके तुम ले मुझ पे हाथ उठाया थत्पड माना मुझे क्यो इच्छा मेरी क्या गलती थी इसे मने क्या कर गिया जो मबल जी आप बैठी में आपको मुझे कुछ नहीं सुनना है कुछ नहीं समझना है तुमारा अस्ती चरफ सब के सामने आगए अच्छा अब तुम मुझ से जितना दूर रहोगी उतना तुमारे लिए अच्छा होगा मबल जी आप निकलो यहांसे मबल जी मबल जी आप एमा इच्छा की साथ दी में मैं जले बी डांस करूँगा खड़ा जी जी अच्छा अच्छा आपने बुलाया मुझे? हाँ छुरा थार इससे बहुत जरूरी बात करनी है शादी की सिलसिले में? हाँ छुरा हमारे पास तीन दिन है और तीन दिन में तीन रस्में कल हल्दी, परसु मेंदी और तरसु शादी डादी जी आप जैसा कहेंगे बिल्कुल वैसा ही होगा और आप शादी की तैयारों के फिकर मत कीचिए अगर जुरुवत पड़ी तो हम बाहर से कारिगर मंगवा लेंगे अरे वो सब तो ठीक है छोरे लेकिन मैं माननों का के करेगा तेरे रिष्थेदार जान पहचान वाले उन सब को तु बुलाना पड़ेगा न हाँ इच्छा का तो कोई आगे पीछे भी ना है जो भी है हम ही लोग है शादी की सारी रस में खड़क करेगा अब कन्यादान भी खड़क करेगा लेकिन आशिरवाद देने के लिए थारे परिवार के लोगों को भी बुला ले आजाएंगे दादी जी सब आजाएंगे जैसे ही इच्छा ने शादी के लिए हा कहाना मैंने सब को फोन कर दिया गल तक उन्हें पहुंचाना चाहिए अपू यहां भी नहीं है के हो गया चोरी तो इतनी हैरान परिशान क्यों भूम रही है दादी जी अपू कहीं दिखाई नहीं दे रहा है अरे खेतों में गया होगा खेलने के लिए आज आएगा छोरा बड़ा हो गया है तो फाल तो में उसकी चिंता मत करा कर अब लेकिन पिता जी ठीक है मैं जा के देखता हूँ उसके कान पकड़ के लेके आओंगा खुष्ट अबबल जी हाज आप पर हाथ उठा कर इतना दर्द मैंने आपको दिया है उससे कहीं ज्यादा दर्द मैं बर्दाश कर रही हूँ मैं जानती हूँ एने आपका बहुत दिल दुखाया है लेकिन और कोई चारा नहीं था मेरे पास आपके जान को उस वक खतरा था वा मैयूरेश आपको जाट से मार डालता इस से लिए मैंने लेकिन अब और नहीं मैं बहुत जल्द उस मैयूरेश को इस घर से हम सब की जिंदगी से बाहर फेक निकालूंगी इच्छा आज तो हद हो गई तुमने बबल को मैयूरेश ने मुझसे बबल जी को थपड मरवाया है अब वो इसके कीमत चुकाएगा लेकिन कैसे कुछ सोचा है क्या करना है कैसे करना है अब मैं अपना दूसरा दाव खेलूंगी इच्छा पहेलिया मत बुजाओ तुमने पहला दाव कब खेला जो वाकू मैयूरेश को शादिकले हां बोलना ही मेरा पहला दाव था अब दूसरा दाव इसे खेले में तो और भी मज़ाएगा तु एक काम कर एक गलास दूद लेकर आव ओ दूद इच्छा जी शायद आप भूल गई है मैं इस घर में चुप कर रहता हूँ इस तरह सरयाम सब के सामने दूद लेने जाओंगा न तो सो नजरे उठेंगे और हजार सवाल इसलिए तुम जाओ और दूद लेकर आओ लेकिन पहले ये बताओ इस दूद से क्या होने वाला है बहुत कुछ सही जा रहे है ना शत पतिशत ठीक है तु मैं चलती हूँ अपने नए अभियान पर कि अरे अप्पू कहा था तू मम्ता दीदी कब से दुज़े उन रही थी अप्पू कितनी बार का है तुछ से घर से बाहर जाते वग किसी को बता कर अप्पू अरे इसे क्या हो गया अप्यूरेश लो दूद दूद मेरे लिए हाँ अब और किसके लेके आऊंगी यह कोई पीने की चीज है ऐसा मत कहो जिसे तुम प्यार करते हो यह उसकी सबसे बड़ी कमजोरी है इच्छा मोर दूद नहीं पीते हैं तो फिर मैं कैसे मेरे ले भी निपी ओगे ऐसे तो बड़ी बड़ी बाते करते रहते हो मैं तुम्हार ले ये करूँगा तुम्हार ले वो करूँगा एक गलास दूद की बात आगी तो क्या हुआ मुझे शक हो रहा है कहीं ये तूद पिलाने के बाहने तुम पुछ जो प्यार करते हैं वो शक नहीं करते आखे बंद करके विश्वास करते हैं या या ठीजे शादी की बात करते हो एक दूसरे के साथ जिन्दगी बिताने की बात करते हो और फिर जब मैं तुम्हार ले कुछ करने जाती हो तो तुम्हें लगता है दिलों में शक हो तो वो कभी एक नहीं हो सकते ये लो दूद पी लो झाल झाल कर दो